नमस्कार फ्रेंस मैं हूँ इस्ट्रॉलिजर अवास्तु कंसाल्टन रुधी बहल बहुत सारी क्वेरी जा रही हैं बहुत सारा फीडबैक मिल रहा है मुझे आप लोगों से और आज का जो टॉपिक है वह आप लोगों की ही रिक्वेस्ट पे जो है आज में डिस्कुस कर रह करें हैं तो क्या करें अइसा जिसके कारण जो है यह हमारी प्राब्लम है कि स्वॉल व जो है वो कारक होता है मन का चंद्रमा कारक होता है emotions का हमारे thought process का अगर राहु चंद्रमा एक साथ है तो भी हम कहते हैं कि जी आप प्रोन है आपको नजर जो है जल्दी लग जाएगी तो क्या कुछ करें आज तो यही सब discuss करेंगे देखिए सबसे पहले जो है बहुत जरूरी प्रोन है लेगे तो अगर हम नेगेटिव बोलेंगे तो हमारा फिर दो फॉच सकते तुम बहुन कर सकते अगर में आपको कशी बहुत मुदा किसी को कुछ समझाना भी है तो उसको पॉजिटिव तरीके से समझाए राधर देन टॉकिंग नेगिटिवली उससे क्या होगा हम अपना ही नुकसान कर रहे हैं अपने ही आसपास का औरा नेगिटिव कर रहे हैं दूसरी चीज आपके घर में जब पोचा लग रहा है तो वो मैं बड़ा नेगिटिव फील करती हूं मेरे को जल्दी नजर लग रही है तो आप जो है अपने नहाने के पानी में एक चमच रॉक सॉल्ट और दो तीन बुन्दे नीबू की निचोर के डाले और ऐसे पानी से नहाएं कैमफर कपूर जरूर जलाएं जब आप कपूर जला कोडी जो की शंक की जैसे दिखती है वाइट कलर की होती है वो जो है अपने पास जरूर रखे जब भी आपको लग रहा है कि जी आप लो फील कर रहे है तो उसको ऐसे मुठी में बंद कर ले और गायत्री मंत्र का जाप करे आप देखेगा इंस्टिंट यू विल फील पॉ जाल्दी में घी मिलाईए और उससे घर के या ओफिस के जो एंटरंस या जो चोखट है उस पर जो है स्वास्तिक बनाईए ऐसा जो है आपने पुर्निमा वाले दिन या अमावस्या वाले दिन ही करना है देखेगा यह करने से आपके वर्क प्लेस पे जो है बहुत जादा कि रहेगी जैसे मैंने शुरू में कहा था मून चंद्रमा जो की थोट प्रोसेस का कारण है हमारे इमोशन हमारे सोचने के तरीके का इन सब केरें जो हैं चंद्रमा को देखते हैं कुंडली में तो चंद्रमा को स्ट्रॉंग करने के लिए क्या करें पुर्णिमा वाले दिन खास करके जो है चंद्रमा को हाथ जोडे और फोकस करे चंद्रमा की किर्णों पे ट्राइ अन अब्सॉर्ब दे रेस ऑफ दे मून आप देखेगा ये करने से आप में कितना दिफरेंस आता है please follow these tips and do give me your feedback like you have been doing please follow me on instagram and on facebook by astro ridhi behal and do subscribe to my youtube channel till then please take care